हेलो मेरे चैनल में आपका स्वागत ही आज जमनाएंगे तवा बिरियानी तो चलिए देखते हैं सबसे पहले मिक्सी के जार में लेंगे दो बड़े चमच दहीं इसके बाद दालेंगे द्रक साथ ही दालेंगे लहसून और दालेंगे हरी मिर्च इसके बाद दालेंगे जीरा देट चमच दनिया पावडर एट चमच लालमेच पावडर थोड़ी सी हल्दी पावडर नमक और सारी चीजों को मिक्स करके पेस्ट बना लेंगे और यहां लिए हैं चिकन टंगडी अब देख रहे हैं इसे थोड़ा थोड़ा कट लगाएंगे ताके हमारा मसाला अंदर तक जाए और चिकन भी फीकी ना लगे अब हम चिकन को मैरिनेट करेंगे तो यहां लिए हैं पड़ी लिउस थोड़े से साथ में दालेंगे हाथों से तोड़ते हुए फ्रेश गुदीना और यह एक बड़ा चमश बिरियानी का मसाला साथ में थोड़ा सा सीनिमन स्टीक थोड़े लॉंग काली मिर्श के दाने दो छोटी इलाइची दो बड़ी इलाइची सारे गरब मसाले भी हम इसी में दाल देंगे और तेज पत्ता कि ओर जो पेस्ट बना के हम रखेती सारे मसालों की वह भी पुरी की पुरी जाग देंगे प्लाइची असानी देलेंगे एक बड़ा कटा हूँआ टमाटा सारे चीज़ों कोछी से मिक्स करेंगे अफ़ी चिकन को मेरिनेट करने के लिए रख देंगे एक गंटे तक मेरिनेट होने देंगे अब यहां लिया है बड़ा तवा तवे में दालेंगे दो बड़े चम्मच ओईल ओईल थोड़ा गरम होगा तो दालेंगे एक कटी हुई प्याज प्याज को फ्राइ करेंगे हमें और कुछ नहीं दालना क्यूंकि हमने सारे मसाले सब कुछ चिकन में दाल दिया है तो जो चिकन मेरिनेट करके रखी थी वो दाल देंगे और इसे अच्छे से पहले भून लेंगे यह चिकन अच्छे से बून चुकी है आप देख रहे हैं तब आम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे पानी डाल के मिक्स करेंगे अच्छे से अब को जरूरत लगे तो आप थोड़ा नहीं इसमें डाल सकते हो बिसे डग के पकने देंगे यह हमारी चिकन अच्छे से पक चुकी है देख रहे हैं और मसाला भी अच्छे से तयार हो चुका है तब इसमें डालेंगे थोड़ा सा दनिया वापिस डालेंगे थोड़ा सा पुदीना तो यहां मैंने चावल बोईल करके रखे हैं बिर्यानी के बासमादी चावल वो उसका लेयर करेंगे और इसके ओपर एक बड़ा चमस गी डालेंगे फिर दालेंगे चुकी यलो फूट कलर आप ग्रीन फूट कलर का भी यूज़ कर सकते हों फिर बिरस्ता दालेंगे प्याज का साथ में दालेंगे कटा हुआ रादनिया फिर पुदीना और अब हम बिरियानी दम पर रखेंगे इसे अच्छे से और कम से कम दस मिनिट तक पूने देंगे यह 10 मिनिट हो गई है तो बिरियानी अमारी बिल्कूर रेडी है अब हम देखिये तो यह रेडी है तब चिकन बिरियानी